Hey students, how are you? I hope you all are fine, happy and safe, है न सब लोग safe और happy? Yes, of course, चलिए तो आज हम पढ़ने वाले हैं क्या? आज हम पढ़ेंगे अपना exam, आपको तो पता ही है न आपके exam आ रहे हैं? Yes, तो आज हम करेंगे उसी exam की preparation Okay students, आपने इससे पहले भी exam दिये हैं न? तो बस simple exam है, उसको हम तयार करेंगे और आज मैं आपको बताऊंगे कि कैसे आपको exam में fill करना है ताकि आप easily अपना exam दे पाएं Okay students, चलिए स्टार्ट करते हैं देखिए स्टार्ट देख रहे हैं आप ऐसा आपका exam पेपर होगा और आपको इसमें fill करना है तो चलिए मैं आपको सिखाती हूँ कि कैसे fill करना है अब आपको 1 to 10 countings तो आती ही होगी क्योंकि हम पहले पढ़ चुके हैं countings Yes, 1 to 20 countings हम पहले भी पढ़ चुके हैं तो बस हमें कुछ भी नहीं करना है 1 से लेके 10 तक इस वाली stripe में fill करना है और उसके बाद 11 से लेके 20 तक इस stripe में fill करना है Okay students, तो चलिए मैं आपको fill कर गी बताती हूँ जैसी कि 1 के बाद क्या आएगा बिटा? 2 तो हम बनाएंगे 2 और इसके बाद 3 C के बाद 4 देख रहे हैं आप बस simply counting आपको करना है 4 के बाद 5, 5 के बाद 6, 6 के बाद 7 और 7 के बाद 8 8 के बाद 9, येस, और 10 तो already इसमें बना हुआ है बना है न, तो बस 1 to 10 हमने counting fill कर ली अब हम करेंगे 11 to 20 counting तो चलिए स्टार्ट करते हैं, 11 तो इसमें बना हुआ है तो हम बनाएंगे 1 to 12, येस, अब बनाएंगे 1, 3, 13 1, 4, 14 1, 5, 15 1, 6, 16 1, 7, 17 1, 8, 18 और 1, 9, 90 और 20, already इसमें fill है, ओकी, तो second question हमारा है fill the missing numbers, अब आपको क्या करना है, इसमें भी counting है लेकिन इसमें क्या हुआ है, कुछ numbers miss हो गए है और कुछ-कुछ लिखिये हैं, तो जब हमें counting आती है तो हम इसको भी fill कर सकते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अच्छा बताईए, 4 के बाद क्या आता है अभी हमने किया न, 4 के बाद क्या आता बिटा 5, तो हम इसमें क्या fill करेंगे? 5, अब 5 के बाद क्या आएगा? 6, तो हमने इसमे 6 fill कर दिया है ओके स्ट्रेंड्स, अब 6 के बाद 7 तो already इसमें filled है तो 7 के बाद से लिखेंगे हम 7 के बाद आएगा 8 और 8 के बाद 9 और 9 के बाद 10 already इसमें fill है और 10 के बाद 11 बस इसी तरह आपको counting इसमें भी करना है लेकिन इसमें कुछ numbers दिये हैं कुछ हमें fill करना है तो चलिए आगे भी fill करते हैं 11 के बाद आएगा 1, 2, 12 1, 3, 13 अब 14 पहले से बना हुआ है तो 1, 5, 15 1, 6, 16 और 1, 7, 17 इसके बाद आएगा 1, 8, 18 1, 9, 90 और 2, 0, 20 अल्रेडी बना है तो 2, 1, 21 2, 2, 22 2, 3, 23 अल्रेडी इसमें है 2, 4, 24 2, 5, 25 26 इसमें बना हुआ है तो 27 देखिए इस box को आपने पूरा fill कर लिया ना देख रहे हैं इस box को मैंने पूरा fill कर दिया इसी तरह आपको भी अपने exam sheet में इसको fill करना है चलिए Next question is दूसरा question हमारा क्या होगा देखिए How many 9 are in a ball तो 9 numbers आप जानते हैं 8 की बाद जो आता है 9 अब यह ball बना हुआ है इस ball के अंदर आपको क्या करना है इस ball के अंदर आपको 9 को ढूंट के उस पे count करना है जैसे कि हमने अभी किया था तो अब हमें इसमें 9 ढूंट के count करने के total कितने 9s इसमें हैं और यहाँ पे हमें इसमें लिखना है ओके इसमें तो चलिए count करना शुरू करते हैं 1-9, 2-9, 3-9, 4-9, 5-9, 6-9, 7-9, 8-9, 9-9, 10, 11 and 12 तो total कितने 9s इसमें 12 तो हम यहाँ पे इसकी counting करके और यहाँ पे लिख देंगे 1, 2, 12 बस, simple है, count करना तो सबको आता है मुझे पता है, तो बस हमारा exam complete हो गया बस इसी तरह आपको अपने exam sheet को भी अच्छे से fill करना है ओके students, I think आपको समझ में आ गया होगा yes तो ओके, bye bye students stay home, be safe झाल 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 झाल